नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका ये हमारा पॉलिटी का 47 नमर का लेक्चरी और हम देख रहे थे हमारा पॉलिटी का 14 युनिट जिसका नाम है स्टेट गॉवर्मेंट वाला जो युनिटी उसके अंदर हमने प्रिवेस लेक्चर में सब ओर्णेट कोट ये जो चाप्ट देखने वाले जिसका नाम है स्पेशल स्टेटस टू जम्मो एंड कश्मिर समझ गया आप देखों ये जो जम्मो कश्मिर जो चाप्टर था आप तक सेलाबस में उसके अंदर एक चीज थी वो था आर्टिकल 370 और पिछले साल तक पिछले साल तक ये पुरा एक चाप्टर अधिकल 370 जो है इसको एकदम डिटिल में बताया गया था इसके पुरूविजेंस आर्टिकल 370 में क्या क्या चीज आती है जैसे कि हमारा जो देश हमारे देश का जो च्टिशन है वह जम्मो कश्मिर के च्टिशन जम्मो कश्मिर जो स्टेट है उसमें लागो नहीं होता फिछले साल तक जब तक आर्टिकल 370 चालो था और मतलब वहां फिर क्या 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 होटा था वहां पर उनका खुछ को धना परेंदी इंक सिरेंख और संवेय का और गल यह तक एक को से टाल pem का मतलब लिखा जाता कि उसमें नहीं कोँछते नहीं तो सारी चीज हमें पड़नि पड़ती थी तिस साल क्या हुआ surg as ऐक सीवीद्त में घुत थी इसके वजय से कहता डिया इसके वज़से आर्टिकल 370 प्रवजियेंश मियंगा हम स्युत्व पर एक्जंप्र महाराष्ट्रा में जो इंडियक इंस्ट्रोशन लागई वही फिलला भी जमो कश्मिर में लागई अभी इस इस साल से समय रहे हैं आप इनके उनको कुछ स्पेशल प्रोविजन नहीं ना स्पेशल स्टेटस दिया गया है तो इससे पहले जो जमो कश्मिर था उनको जमो कश्मिर के लोगों को जमो कश्मिर स्टेट को एक स्पेशल स्टेटस मिला हुआ था आर्टिकल 370 के अंदर तो इस साल मतलब प्रिवेश सेयर क्या हुआ हुआ बिल्कुल ने क्योंकि वो अभी प्रोविजन है नहीं तो उसके कोशन तुड़ाएगा हाँ कुशन क्या आ सकता है कोशन नहीं आ सकता है कि अभी जो आर्टिकल 370 को हटा दिया है तो जम्मो कश्मिर को ना दो इन टेरेटर में डिवाइड कर दिया है एक जम्मो कश्मिर है और दूसरी अला दाख समझ गए तो वो क्या चीज़ है वो सारी चीज़ हमें जो हमारा यह वाला चाप्टर है आज का साथ नमर का इसमें हमें यह सारी जम्मो कश्मिर से लटेड एकदम जीरो से बैक्राउंड से वी इस ट्री से मैं आपको बताऊंगा देखो शुर में एक बार पढ़ ले दे स्पेशल स्टेटस क्या था जम्मो कश्मिर को स्टेटस में यह जो चीज़ है ना यह जो स्लाइड बनी है यह स्टेट को धानें से पहले वाली समझे गया तो उसको एक बार पढ़ लेते हैं क्या था अछलो और गिरड घृटिकल कर सके तो बी चैज़ यह जाएंगी पर आगे तessä हैं जम्मु & कश्मिर JNK is the constitute state of Indian Union and its territory form a part of part of territory of India Article 1 में लिखा है कि जो जम्मु & कश्मिर यह वो एक constitute state यह इंडिया union का और इसके जो territory है वो इंडिया की territory का part इंडिया पार्टिस अए Article 370 जो हमारे constitution के part 21 में लिखा हुआ है आर्टिकल 370 हमारे constitution का part 21 जोए 21 में आर्टिकल 370 डाल गाया है और आर्टिकल 370 ने जमु एन कश्मिर को special status दिया था इससे पहले यह slide जब बनी तब दिया हुआ था अभी हटा गया है इसके वाई से क्या हुआ all the provisions of Indian constitution constitution of India do not apply on to it मतलब इससे पहले क्या होता था कि 300 special status दिया गया था अभी हटा है चुका है मैं दोने जो slide बनी थी तब था क्या हटा नहीं था तो अब यह 370 को हटा गया है और जो special status मिला था जमु कश्मिर को वो भी निकाला गया है और इससे पहले क्या था हमारा देश का जरूरत क्या थी special status की और क्या था यह special status और क्यों दिया गया था फॉर एक्जामबल कोई बंदा वो ब्यार का है वो बोलेगा ब्यार को तो special status नहीं है जब मु कश्मिर को क्यों special status दिया गया था जो भी हो जैसे कि उनका उनके लिए अलग constitution था इंडिया का constitution वापे apply नहीं होता था ये सारी चीज़े बाकी state को तो नहीं मिले थी तो इनको special privilege क्यों दिये गये थी समझ गये वो हटा है बात सही चलो वो हटा दिये आपसे नहीं है पर पहले दिये क्यों गये थे ये question आपके मन में घर करके बेटा होगा तो ये question का answer में आपको बताता हूँ with background तो ये जानने के लिए नहीं लगबग 70 साल पीछ से जाना पड़ेगा हमें कहा जाना पड़ेगा हमें जाना पड़ेगा जब हमारा देश आज़ात हुआ था 1947 समझ गया आप 1947 में जम्मो किश्मेर को दो तुकड़े में बढ़ गया था समझ गया एक दो देश बनने थी हमारे मतलब उस टैम पे जो इंडियन संब कंटिनेंट था उसके दो देश बन गया थे पहला था इंडिया दूसरा था पकिस्तान समझ गया अब जो हमारा देश का बटवारा हुआ था वह on the basis of religion हुआ ध उस टैम पे दो पकिस्तान थी 1947 में जब देश आधात हुआ था तो यह जो पकिस्तान इंडिया तो बीच में बर रहेगा देखो यहां से लेकर पुरा इंडिया और यह जो दिख रहे ना आपका ग्रीन शेड में ऐसे दो पकिस्तान मिले थी एक था विस्ट पकिस्तान एक यह जो पकिस्तान वाले ना जो मतलब क्या हुआ यह पर पार्टी बहुत ज्यादा होगी इलेक्शन हुए और इधर की पार्टी सत्ता में आगई अब इधर की पार्टी सत्ता में आगई अगई इधर के जो पॉल्टिकल पार्टिस थी इनको ये चीज मतलब इनको ये चीज एकसेप्टिने गरपाए कि इधर के लोगा में रूल करेंगे सारे देश को इनोंने यापे मिल्टरी बीज दी यापे जुनों से आड करवा दिया काफे लोग को मरवा दिया फिर ये जो इस्ट इनको हेल्फ की इंद्रगांदी ने इनोंने यापे देखो पुरा बैरिकेट्स लगा दी यापे आर्मी लगा दी नहीं भी लगा दी इधर से आर्मी लगा दी ये एरफोर्स भी लगा दी और ये इनका जो मुद्दा है वो लेकी गई का यूए नो सोईत रस्ट्र संग मे उनने इंद्रगांदी जिनीम आपे बोल दिया कि जो वेस्ट पाकिस्तान वाले लोगे वो इस्ट पाकिस्तान वाले लोगे को उनपे अत्यचार करें उनपे जुलम करें तो उनको आप आज़त करवा दो तो इनाइटिट नेशन जनरल अश्रम ले में एक इंडिया प्रटिक्ष्ट एंडिया इंडिया प्षट इंडिया और फकिस्त सबीक्ष्ट लुट पकिस्तान क्या जए कflix्षकंतन अब सबुए इस्ट पकिस्टान पाइल चिर्ट आधि है तिनिंस सब्सक्रों का द wenn in Para u 500 प्लस रियास है थे थी प्रिंसली स्टेट्स प्रिंसली स्टेट्स मतलब क्या राजय रजवाड़े थी अब आम है आजादी तो मिल गई और उस टाइम पे जो 500 प्लस जो राजय रजवाड़े थी उनको ब्रिटिशन ऐसा बोलग दिया था कि एक तो आप पाकिस्तान में चल लुझा तो कई पर इक शोनॉन न क्या शें माहीं उन्हों है कि इसे पाखिस्तान में आ चाती थि न Probleme है जहाती प्लस प्लस ते में झाका जाती थी च देश बणाने थी एक थी जम्मू क्शमीर दूसरी असे को यह थे जुणागर और थी आटरवाद स्टेट्स न्टि वोई छींडिया अर्व Nasılपि Keeping vegan पनिया पर किस्ते थी में पहुति मिल यहां पर एंडिया मिल गई और कुछ रिया सेथि ती वह उन्होंने उंगली करना स्चाट कर दिया है कि ये बाद में पता चलांग बार को है पकिस्तन के साथ ज condemn कि इंडिया की इंटर Wen कि इसको इन्देया में इला लिया जो नागर था बड़ल क्फ़च आप के तर्सकी आप पर यहाघ कि जनत को कंवेंस कि आपके कि लिए। फिर उन्हेंने क्या कर दिया वहाँ पर जाके referendum लिया referendum मतलब क्या एक टाइप का चुनाओ वहाँ आगए वहाँ पर परचिया बार दी सब को पूछा येस और नो में लगभग 95% लोगों ने बोला कि हमें इंडिया के साथ रहने तो फिर इसको भी मर्च कर रहा लिया इंडिया में अब वहा क्या ये जो पक कश्मिर था अब इसको ऐसा जोलने कर सकते थी इसको ना referendum करवा सकते थे वहाँ पर क्योंकि यहाँ पर मुस्लिम पॉपलेशन बहुत तो इनको लगा referendum करवाएंगे और नहीं बोल दिया तो फिर बात में लूट भी निसको मर्च भी निकरवा सकते खुद में तो रेप्रेंडम आप्शन सही नहीं था और पॉलिस फोर्स का भी यूज नहीं कर सकते थे क्योंकि इंटरनेशनल बॉर्डर टाइस करता था इधर करशी नीए उन्हों ने अब आ गया है when you think 48 अगया फिलल जर अभी इंडिया में क्या आई इंडिया में हैडरबाद इंडिया का पाट हो चुका है फुरा इंडिया इतना पाट छोरके सारा घाए यहां प्रेयама इस पकिस्तानी अब यिज वेस्ट पाकिस्तानी अब शाल् हरे सिंग को लगा शाला आप तो यह तो मारा डालेंगी मतलब इसको लगा कि यह मुझे भी मारा डालेंगे और कश्मीर को अपने में मिला लेंगी कौन पाकिस्ताने लोग तो हरे सिंग को तब पता चल गया यह जो नेरो डाइप के लोग थी मेरे पास आते थी मुझे बोलते निरू के पास समझ गहें और इसने निरू के साथ एक टेटी सेंड की पिच्चा समझ़िक नबिया आपको 1947 में में आजाती मिली आजाती के बाद दो देश बने एक था इंडिया एक था पकिस्तान ने टो जगह था इस्ट पकिस्तान और वेश्ट पकिस्तान ढु необходимо पर पर तीन जो थे वह ज्यादा भाव खा रहे थे एक ता हैद्रबाद एक ता जुनागड एक ता कश्मिर यह बोले हमें किसी के साथ नहीं जाना है जुनागड में निरू जो पटिल थे पटिल नहीं वहां पे रिफरेंडम करवा है उनको एड कर दिया कि आप इंडिया में और कश्मिर खुद मतला को कुई approach करने रहा है यह खुदि हमारे पास आने वाले तब तक कर दिम उसी तरहीं चैडिया ने हाईदरबाद को मिला लिया वह उसी तरहीं किसे ये जो हैका पाकिस्थ्टान वालहनों पाकिस्बास ने जम्हू कश्मिर में अटक कर दिया ताकि वो उस जम्मो कुश्मिनर को पाकिस्तान में मिला दी कब की बात है 1948 की तो उस टाइम पर राजा कौन था हरी सिंग हरी सिंग को लगा आप तो गई काम से हरी सिंग भाकते भाकते का किस के पास है निरु के पास है और निरु को बोला कि आप एक काम करो आप हमें प्रोटेक्शन दो ये जो पाकिस्तान वाले ये हमें मार देंगे मतलब हमें हमारा जो स्टेट इसको मर्च कर रो आ लेंगे पाकिस्तान में जैसे आपने आधरबाद को कर लिया आप हमें प्रोटेक्शन दो तो नेरू क्या बोले, नेरू बहले देख भई मैं तो तेरे पास आया था कि निए, दो साल पहले मैं अने तुछे बोला था कि नहीं कि तुछे इंडिया का पाठ हो जा, समझ गही मैं तुमें प्रोटेक्शन दुगा सब दुगा लौगकत कुद सौचों कि है है इंडिपरेडनेट टेरेटरी थे पर debate इंडिया कि आले अपकर जाएटा है इंडिया केस बीच में कुत पड़ता है मतलब की पाकैस्तन से अगर evitar PG प्रश्मन ही हो जाती मतला आप बोलोगे तो इंडिया तो उसको बच्चा ने जा सकता था अरे बच्चा ने कैसे जाएगा जिसा आप इंडिया कल नेपल से के साथ वार कर रहा है समझ गे और पकिस्तन बीच में खुद पड़ा तो पकिस्तन तु इंडिया के वापस पांडि हैंगे तो हम पर भी तो उघ्चा इंडिया उठेंगी कि आप क्यू वार में कुद बड़े कश्मेर आपका पार्ट है कि आ नहीं ना हरी सिंग तो इंडिपेंडेंडेंट है आपको कुद पड़े तो आप हमें यह इंशर कर आओ कि आप आप खुद चाहते हो कि हम बीच मे प्लेक मेल मतलब हरी सिंग तो चेक्मेट हो गया उसको तो इंडिया को इंडिया में आना भी नहीं था और इंडिया की हेलपीज भी जाई थी फिर उसमें न उसने क्या कर दिया बीच का रास्ता अपने है बीच का रास्ता क्या एक तो पूरा जो स्टेट है वो इंडिया को हम communication कश्मीर एक आज देश के तरह ही रहेंगा बस कश्मीर का डिफेंस external offense और communication व मिझे यह तीन चीजे इन तीन चीजों पर इंडिया का हग मतलब इंडिया की इंडिया को दे रहे हम ही तीन समालने के लिए समझ गए defense external affair और communication यह तीन चीजे हम मैं राजा सब्सक्राइब, चरेफ घुर सब्सक्राइब, तो इन्ठेट ब्रम ने ले काल था प्राइम रिस्पॉंसिल बेटी टू दिफेंड दी कश्मीर इंद एक्सटनल एक्सटनल अग्रेशन मतलब उसको अगर उपर एक्सटनल कोई वार होता है तो उसको हमें प्रोटक करना हमारी जिम्मेदारी एक्सटनल अफिर भी आमरे पास से कम्निकेशन भी आमरे पास ऐसा प्रोटक क्या होगा तो उस टेम पर क्या होगा फिर इंडावीच कोड पड़ा पकेस्तना आ का इंड्या फास आंच पी आ प्चला गया अब मैंटर आ वक्ष्मिर की कश्मीर से लेटेड लेके यह दो नए देशबने इंडिया और पाकिस्तन देश्टन यह बहुत जगड रहें, यह मैटर काई यूए नमी, अब यूए ने क्या बोला, यूए ने पहले बोला इंडिया वालो को, आप क्यों लड रहें हो, तो इंडिया वालो को बोल दिया, कि देखो, ये जो कश्मिर की जो responsibility, वो हमारे पास आई ही, कश्मिर के जो राजा है, कश पर ना फिर देख लू तो इनका टीफिंस की जम्मेतर है हमारे तरफ है इसलिए हम बीच में कुछ पड़े तो फिर यह ने पकिस्तन को बोला वाइस आप क्यों बीच में कुछ नहीं बोला तो पकिस्तन बोला कि जब इंडिया खेले तो क्रिकेट और हम खेले तो तो इनको जैसे हाइदरबाद वाल ने तो किसको दिया नहीं तो आपना यह इन्होंने दिया इनको समय लेको तीन चीज़े तो फिर इस पर मतलब सुला निकली और सुला यह होगी इस पर कि आप जो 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 जन बंदा जहां पर खड़ाए मतलब इंडिया की आर्मी जहां प speaking Japanese के ओ आई थी आप जो पुरा कश्मीर ना कि पाकिसन के जो लोगे नवुत कहाए थिनृति हो जम जो जो यह जो बोलते फोकि तो शक शोल स्क्रप्री इन तो भी पाकिस्तान पक्थ पक कश्मिर किषमिर कारे थिर के अद्सक्तान कि भूख Garlic कि एगा लग यह कि कश्मिर अब पकिस्तान जी निए घएल देया पकिस्तन ईजए पर यह में आएधर लोग लग इनडेड़न साहते थे इनको इन्डिपेंटेस कर दिया है और यहांपे इनकी खुदकी गवर्मेंट यह खुदको खुद चला थे पर इन डारेक्टली पाकिस्तनी चलाता है उदर पर ऐसे उन्होंने पुरू कर देखा पर यह पिर यह नहीं प्रोडिक यह उन्होंने बोला कि आप देखो फिर आप अपना यहां पे अपना अपना खुद कर चलाओ तो यह जो एक पीओ की फिलाल जो कश्मीर टोटल इसका जो देखो लगबग जो कश्मीर इसका यह लगबग 30-35 परसेंट इससा है यह पीओ के जो कि इंडिया का कबजा नहीं वहां पे वहां पे इंडारेक्ली पाकिस्तान का रही परखेंग da going! की पाकिष्मे के पास है। यहां तक समनझ गया कबई तो इस तरीके से यह जो कश्मीर यह इतना कश्मीर आपका स आ गया करे लिग और उतने कश्मिर में हम vari करते हैं क्या मतलब इतने में हमारा रूल चलता है तो उसको थी इंडियाण आнова कश्मिर समझ गई इंडियान एडिमिस्टर कश्मिर इतना उसके बाद आ गई अब फिर क्या हुआ हरी सिंग ने तो साइन कर दिया था तो इतना तो हमें मिल गया समझ गया कौन से कौन से यह जो instrument of accession है ना इसको उन्होंने बोल दिया आर्टिकल 370 हमारा जो constitution बन चुका था उस टैंपए तो उसमें एक article इंडिकल 370 में लिखा गया था कि इंडिया सिर्फ इतना इंडिया जैसे क्या यहां पे यह तीन चीज़े चोड़के कौन सा फॉरेंन, फॉरेंन, आफेंस, वहां पर अफेंस, यह चीज़े चोड़के, बाकर सारी चीज़े, जो जम्मुक्षमिरी के जो गवर्मेंट है, वह क्षमिर में इंडिया के विदान सम्हुमी लें सकता है जब तक विदान सभा यह मुझाना ग्तरम को कुछ कर ना हो वो थीजै झो पर चलिए नहीं मतलब क्या था वह अंदब पेपर तो इंडिया का पार था पर उनका कल्चर वल्चर वैसा नहीं था मैं आपको बताता हूं हमारे मेरे मेरे कुछ दोस्ति हाज मुझे तो उनने क्या आप वह जह मेरे लोग से घुमने क्या लोग से आके लोगों से वह बात कर रहे थी तुन नको पूछा कि के आप स्कीमिक्ट है खें नीनौ नीन करते पूछा कि आपको इनको कि आप स्टेट्रस Cl Cow यंच क्या इनको पूछा कि आप कोंसे आप किस्ते अनें इंडिया कष्मिक्न का पाठी नहीं बंपने उनको गए सेथ गई थी उनके मन में उनको पता था कि हमारा जो इंडिया के साथ गवा ए वह एक अलाइन्स हुआ है समझ गई यह का मतलब इंडिया के साथ हो हमारा फिलाल रिला जो रिलेस्टन ही यह एक मतलब एक कॉंट्रेक्ट शाधी टाइप ही 370 जब तक है तब तक ही हां मतलब हम इंडिया के साथ ही तो 370 तो हट नहीं सकता और हम इंडिया के मतलब वह ऐसा मानते थे कि इंडिया के लोग हम पे एक लेवल के बाद जाधा रूल ना करें समझे तो यह के काफी लोग थे यह चाहते थे कि 370 हटे ही नहीं इसलिए वह इसको अपोस कर रहे थे और इंडिया के लोग क्यों चाहते थे आपको पता चल रहा हो कि इंडिया की पार्टिस थी in 1980-1990 से अपोस कर रहे थे वह बोल रहे थे 370 को हटाओ 370 को क्यों हटाओ क्योंकि देखो वापे टेरिस लो वह चाहते थी कि आर्टिकल 370 को हटाओ जाए और लास्टियर क्या होगा फिर आर्टिकल 370 को हटा दिया अब आर्टिकल 370 को हटा दिया तो क्या हवा डिफेंस एक्ट्रणल आफ़यर और कम्यूनिकेशन इसके साथ साथ सारा जो स्टेट है वह अभी इंडिया के पास आ ग यह मतलब यह अभी पूर्ण था मुक्य रूप से इस सारग सारजमुकिषमय्ष अभी अब ही आमरा इंडिया का प्रॉपर स्टेट बन गया इससे फेले इस स्टेट ही नहीं अमरा इंडिया का समझ गए था मतलब इंडिया का स्टेट था अर्टिकल वन में लिखा हुआ था पर टेक्निकली नहीं था वो आप समझ गया याप टेक्निकली इसले नहीं था क्योंकि वह आप इंडिया की वह प्रोटेक्शन हो लागों यहां मर्यापे है आर्टिकल लेंटी ने उदर वो था ही नहीं वो चीज़ इंडिया का कुछ उदर उनका लेगी था वो साला समझ गई इसके वैसे का काफी चीज होती थी बट क्या हुआ चलो एक चीज तो मानने पड़ी इन्हों ने हटा यह बहुत बढ़ी है चीज की पर जब आर्टिकल 370 हटा ना तो इन के पास न आक को जाते हैं जैसे कि महाराष्ट है महाराष्ट मा अगर डली सरकर नेख चली हमारे में अगो यह संश्वार्यां है पास कर द घ गर्याप णारूं ना पड़ी मदर सैंबरसें अ Przyilisodans प ना पढ़ता ना discharged रही था संभ्याश्त इसको पास होए तससने को का उस्पे देखो विदिन ऐस and isn dollars is not asượng कि अगर आपको लैंड लीनी जम्मू कश्मिर मिन अगर आपको ुएम्ट Sadly तो आपको जन्मी कश्मीर का ुबडे पड़ेगा मतलब वहाइं एग घर कोई रेस्युन ए। जम्मु कश्मीर का नागरी है उसो को सिडीजिन हैं मतलब वहाँ पे पैदा हुआ है उस टेट का उसी को वहाँ पे जमीन वह ले सकता है बार का आदमी हम वहाँ पे जाके जमीन ने ले सकते थे आप मुझे बताओ अगर आमबानी चाता है वहाँ पे एक कंपणी खुलने है ताटा चाता है वहाँ पे एक कंपणी खुलने है तो क्योंकि वह आपके जो कुछ लोग ही तेरियर्जम को प्रमोट करने वाले लोग वह उनको पैसे देते पत्थर समय रहा सो रुपए दिन के पत्थर लेके प्रुलिस के पिछा लग जाओ तो ऐसे वहां पर समय रहा एसे सारे वहां पर चीजें होती थी तो अभी क्या होगा अ यह रहे है यह चीजी चीजेन वह उजाएंगी जो आर्टिकल 35330 के वहां पर हम वहां पर जमने कर सकती तरिक जाके सकता हैं तो 372 को हट दिया तो आप फिलाल क्या होगा है ववन नेशन वन फ्लेक अबजक अब जम्मोट किश्मिर का अलग फ्लेक भी था जम्मु किश्मि इंदी आप अरे बाई ओ टेकनिकली स्टेट नहीं था वो आन पेपर था लीज पिलिए वा था मिव चलाने के लिए हरी बहुशे समझे तो इस तरीके से हमने ये देखा कि जो जम्मो किष्मिर्ण का जो श्तेय्ट का जो यह जाड मोश्मुक्रिक स्टेट का उसके पास यह थ ही अब उसको इसमेरे चली तर रेटी तरों हमेरे देश कंगे इस पिलाला भी से पहले स्यर्ट थे और त्ली स्भी तफिसीन पर्टरे एक चली से इसे को पकड़ा आप क्या हो यह यहां जाम हुग terrorism and nt चली अब कितने सय थी और आप कितने हो गई आप एक स्टेट कम हो गया तूपकी इसा स्टेट का स्टेटस निकाल दिया गाया अब 28 स्टेट हो गए और इनुट टेट रिकितने हो गई दो वढड़ गई इसको दो इनुटेटर में डिवाड़ कर दिया तो यह दो नैन मतलब फिलाल अभी आमारे देश में 28 स्टेट्स हो गए और प्लस 9 धंना टी गटी अब यह जो लटाक 25 बना दिया एक लटाइसको इन ठीटंट धारी उइक आये लडाक गई यह एक एक एडमिस्टर होगा पर जम्हों कश्मिर जो होगा और यहां पर मिनिस्टर और वो सारी चीज होंगी एक दिल के तरह यूटी होगी जैसे पॉंडिचेरी में भी और लादा क्या होगा यूटी होगा आप चीफ मिनिस्टर अगर नहीं होगा समझ गया तो इस तरीके से हमने यह जो पुरा पूरा जो यह था जो आर्टिकल चीज लिए चुटी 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 चीजे पर अभी हुआ हमें पढ़ने की ज़रूती नहीं क्योंकि उस पर कुश्य नहीं आएगा यह चीज अभी अप्लिकेबल है नहीं ना समझ रहे ना जैसे उसमें लिखा हुआ था कि अगर कोई लड़की कोई लड़की अगर स्या स्यादी करती भले वह हुआ जम्मो कश्मिर की पर वह जैसे जम्मो कश्मिर के बाहर स्यादी करती उसका जो महापे लैंड पर्चेस करने का जो राइट था वह खत्म हो जाता समझ कब अर्टिकल 370 था था तब अब यह चीज पढ़ने के ज़रू क्योंकि आभी 370 हट गया ह तो आज के लेक्चेर में बस इतना ही थेंक्यो सो मच इंज्वाइए